Hello friends, myself doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician. हम फाइब्रॉइड के बारे में जानने की कोशिश कर रहे हैं। पिछले दो एपिसोड में हम आपको ये बता चुके हैं कि आखिर फाइब्रॉइड होते क्या हैं, उनके सिम्टम्स क्या होते हैं, उनके बारे में आपको पता कैसे चलेगा और डाइट का क्या रोल है फाइब्रॉइड्स के लिए। आज के एपिसोड में हम जानेंगे कि आखिर फाइब्रॉइड कितने प्रकार के होते हैं, कौन-कौन से होते हैं और उनका क्या ट्रीटमेंट पे भी उनके प्रकार का कोई इफेक्ट पड़ता है और उनके सिम्टम्स में भी क्या कोई डिफरेंस होता है और क्या प्रेगनेंसी पर या प्रेगनेंसी होने या नहीं होने पर फाइब्रॉइड्स की लोकेशन का कोई फ़र्क पड़ता है क्या। तो आइए हम जानते हैं फाइब्रॉइड्स के टाइप्स के बारे में कि कितने प्रकार के फाइब्रॉइड्स होते हैं। जनरली तीन प्रकार के फाइब्रॉइड्स होते हैं, sub mucosal fibroid, sub serosal fibroid and intramural fibroid. Majorly तीन प्रकार के ही फाइब्रॉइड्स होते हैं। बेसिकली ये पोजीशन के आधार पर होते हैं कि ये यूट्रस की जो लेयर है या यूट्रस की जो वॉल है उसमें किस तरफ ग्रो कर रहे हैं। फाइब्रॉइड जो ग्रो करता है वो यूट्रस की जो मसल होती है उसी से ग्रो करता है, वहीं से उसका जन्म होता है और वो फिर कहीं बाहर की तरफ या अंदर की तरफ ग्रो करता है। यानी कि अगर ये यूट्राइन कैविटी है तो यूट्राइन कैविटी के अंदर की तरफ भी ग्रो कर सकता है, बाहर की तरफ भी ग्रो कर सकता है, या वो वॉल के अंदर रहकर वहीं पे भी ग्रो कर सकता है। जब उसका डायरेक्शन अंदर की तरफ आता है यानी कि कैविटी के अंदर आ जाता है, बच्चेदानी के अंदर की तरफ होता है, तो वो या तो पॉलिप का रूप ले लेता है, यानी कि जिसे हम बोलते हैं कि बच्चेदानी के अंदर कोई मांस बढ़ गया है, या फिर वो सब म्यूकोजल यानी कि जो अंदर की जो लेयर होती है जिसको एंडोमेट्रियम कहा जाता है उसके नीचे की तरफ रहता है और अंदर कैविटी के अंदर बल्ज करने लग जाता है, यानी कि उभर के आ जाता है। ऐसी स्थिति में ये ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा करता है क्योंकि इसके ऊपर जो नसें होती हैं वो फट जाती हैं, जो ब्लड वेसल्स होती है जब भी महीना आता है तो वो ब्लड वेसल्स काफ़ी सारी मात्रा में ब्लीड कर जाती हैं, जिसकी वजह से बहुत हैवी मेंसेस आते हैं। और यदि वो पॉलिप के रूप में होता है तो स्पॉटिंग स्पॉटिंग चलती रहती है पूरे महीने भर। और जब कैविटी के अंदर कोई चीज़ एक्स्ट्रा हो जाती है तो यूट्रस उसे हमेशा कॉन्ट्रैक्ट करके बाहर निकालने की कोशिश करता है और इसी कॉन्ट्रैक्शंस के कारण लोअर एब्डोमेन में काफ़ी ज़्यादा पेन होने लगता है, यानी कि पेडू के दर्द की समस्या इन लोगों में काफ़ी ज़्यादा होती है, स्पॉटिंग होती रहती है और ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हैवी होती है। तो ये जो सिम्टम्स हैं इनसे हमें ये पता चलता है कि यदि फाइब्रॉइड है तो मोस्टली या मेनली या मोस्ट प्रोबेबली सब म्यूकोसल फाइब्रॉइड होगा, यानी कि कैविटी की तरफ वाला फाइब्रॉइड होगा। अब यदि हम दूसरे वाले फाइब्रॉइड की बात करते हैं जो कि इंट्राम्यूरल है, जो बच्चेदानी की दीवार के अंदर है, वो ना तो इधर बल्ज करता ना उधर बल्ज करता, तो वो बहुत ज़्यादा एसिम्टोमेटिक टाइप का फाइब्रॉइड होता है। उसे बहुत जल्दी कोई सिम्टम नहीं आते हैं, यानी कि अगर वो छोटा साइज़ है, चार पाँच सेंटीमीटर तक का फाइब्रॉइड है, तो उसमें ब्लीडिंग का समस्या बहुत ज़्यादा नहीं होगा या पेट में दर्द का समस्या नहीं होगा और वो धीरे धीरे अपने साइज़ में ग्रो करता जाएगा। तो ये फाइब्रॉइड जनरली आठ नौ सेंटीमीटर दस सेंटीमीटर तक भी पहुंच जाते हैं।
यूट्रस का साइज़ बढ़ता जाता है। उसके बाद में जब इसका साइज़ बढ़ जाता है तो डेफिनेटली वो वॉल के अंदर तो नहीं रह पाएगा, तो वो जनरली फिर या तो इधर जाएगा या उधर जाएगा। तो फिर जब वो कैविटी की तरफ आने लगता है तो फिर ब्लीडिंग के सिम्टम्स आने लग जाएंगे। और यदि वो पेट की तरफ जाता है और आते वाते उसके ऊपर चिपक जाती हैं या और कोई सिम्टम आता है तो पेट में दर्द के सिम्टम्स आ सकते हैं, या पेट के अंदर भारीपन लग सकता है, या फिर उसको ऐसा लग सकता है कि उसके पेट के अंदर कोई मांस बढ़ रहा है या कुछ अलग सी चीज़ उसे फील हो सकती है। तो इस तरीके से जो इंट्राम्यूरल फाइब्रॉइड होते हैं वो जनरली एसिम्टोमेटिक होते हैं, यानी कि जल्दी से पता नहीं चलता है। दूसरा, यदि साइज़ बढ़ता है तो पेट में भारीपन लग सकता है या हैवीनेस लग सकती है। तीसरा, जब साइज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है तो पेट में दर्द भी हो सकता है या फिर ब्लीडिंग की समस्या भी क्रिएट हो सकती है। ऐसे फाइब्रॉइड जनरली हमें एक्सीडेंटली डायग्नोस होते हैं, यानी कि यदि हमने किसी और चीज़ के लिए सोनोग्राफी करी है, कोई पेट की सोनोग्राफी करी है, या आपको प्रेगनेंसी हो गई है, या फिर आपको प्रेगनेंसी का शक है और आप प्रेगनेंसी कंफर्म कराने के लिए सोनोग्राफी कराई है, तो ऐसी स्थिति में हमें फाइब्रॉइड पता चल जाता है। तो इस कई बार फाइब्रॉइड्स एक्सीडेंटल डायग्नोसिस भी होते हैं, यानी कि हमने उस चीज़ के लिए सोनोग्राफी नहीं कराई फाइब्रॉइड को डायग्नोस करने के लिए, बट हमने किसी और कारण से कराई और हमें फाइब्रॉइड डायग्नोस हो गया। तीसरा टाइप होता है सब सीरोजल फाइब्रॉइड। सब सीरोजल यानी कि जो बच्चेदानी के बाहर की तरफ ग्रो करता है, पेट के अंदर की तरफ ग्रो करता है, आंतों की तरफ होता है। तो ये साइज धीरे धीरे बढ़ता जाता है। इसका जनरली कोई सिम्टम्स नहीं होता है, क्योंकि ये कैविटी से भी काफ़ी दूर है, वॉल से भी काफ़ी दूर होने के कारण यूट्रस से रिलेटेड इसके सिम्टम्स नहीं आते हैं। इसलिए एसिम्टोमेटिक होने की वजह से ये ग्रो करता जाता है और जब तक कोई लेडी अपनी सोनोग्राफी रूटीनली किसी और कारण से नहीं कराती, इस फाइब्रॉइड के बारे में नहीं पता चलता है। और ये बच्चा खराब होने के लिए या इनफर्टिलिटी या बच्चा लगने से रिलेटेड किसी भी समस्या के लिए जिम्मेदार नहीं होता है, इसलिए भी इसका जल्दी से पता नहीं चलता है, क्योंकि इसके साथ यदि प्रेगनेंसी हो भी जाती है तो प्रेगनेंसी आगे चलती रहती है। फिर जब प्रेगनेंसी के लिए सोनोग्राफी होगी तभी हमें पता चलेगा कि आपको फाइब्रॉइड है। लेकिन इन फाइब्रॉइड्स में एक बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि ये आंतों की तरफ होने के कारण और जो आंतों के आसपास की जो फैट होती है वो इसके ऊपर आके डिपॉजिट हो जाती है, चिपक जाती है और वहाँ से इसको ब्लड सप्लाई मिलने लग जाती है। तो ये वाली गांठों को जब आंतों के आसपास के हिस्से से ब्लड सप्लाई मिलने लगती है तो ये बहुत जल्दी ग्रो करने लग जाते हैं, क्योंकि इनको ब्लड की सप्लाई ज़्यादा मिल रही है, न्यूट्रिशन ज़्यादा मिल रहा है, तो ये बहुत जल्दी ग्रो करते हैं। और कई बार ये पाँच किलो, छः किलो, दस किलो तक वाले जो फाइब्रॉइड्स होते हैं वो जनरली ये वाले फाइब्रॉइड्स ही होते हैं। और ऐसे स्थिति में ऐसा लगता है कि बच्चे या कोई बच्चा डेवलप हो रहा है, क्योंकि कोई तीन किलो की गांठ लेके अगर कोई घूम रहा होगा तो डेफिनेटली हमें ऐसा ही लगेगा कि उसके पेट में बच्चा है। पर जब सोनोग्राफी या एमआरआई या कोई सीटी स्कैन या कोई भी जांच कराता है तो पता चलता है उस इंसान को कि उसके पेट में बच्चा नहीं हो कि फाइब्रॉइड पल रहा है, जो कि एक खतरनाक स्थिति हो सकती है। इसलिए सभी को एक ही रिक्वेस्ट हम बार बार करते हैं कि आप अपनी रेगुलर सोनोग्राफी कराइए, साल में एटलीस्ट एक बार तो अपनी जांच कराइए। हेल्थ चेकअप बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि कोई भी चीज़ एक्सीडेंटली पता चले या फिर ऐसे सरप्राइज शॉक के तौर पे आपको मिले तो ज़्यादा अच्छा नहीं होगा, क्योंकि आप उस टाइम मेंटली प्रिपेयर हैं नहीं हैं। लेकिन यदि आप रेगुलर सोनोग्राफी कराते रहते हैं तो आपको ये पता रहता है कि मेरे को पिछले साल तक कोई बीमारी नहीं थी, इस साल मुझे ये बीमारी डायग्नोस हुई है, और वो भी जल्दी स्थिति में पता चल जाती है, क्योंकि अगर एक साल में अगर कोई फाइब्रॉइड ग्रो करता है तो जनरली दो तीन सेंटीमीटर होगा, इससे बड़ा फाइब्रॉइड नहीं हो सकता। और यदि कोई रैपिडली ग्रोइंग ट्यूमर है, या रैपिडली ग्रोइंग फाइब्रॉइड है, यानी कि अगर छः महीने पहले सोनोग्राफी कराई थी और अभी आपको पता चल रहा है कि वो चार पाँच सेंटीमीटर का फाइब्रॉइड है, तो हो सकता है कि उसमें कुछ और बीमारी हो, क्योंकि जनरली फाइब्रॉइड कैंसरस नहीं होते हैं। बट ये नहीं कहा जा सकता कि फाइब्रॉइड कभी भी कैंसरस नहीं होंगे, यानी कि एक लाख के अंदर भी अगर एक महिला के अंदर भी कैंसर होता है तो चांसेस हमेशा होते हैं। हम ये इग्नोर नहीं कर सकते, इसलिए अपनी रूटीन चेकअप आप कराते रहेंगे तो आपको पता चल जाएगा। और आपको जो सिम्टम्स हमने समझाए हैं, अगर उस तरीके के कोई सिम्टम्स आपको लग रहे हैं तो वो भी आपको फाइब्रॉइड के बारे में बता सकते हैं। और यदि और किसी कारणवश आपने सोनोग्राफी कराई और एक्सीडेंटली आपको पता चला तो भी आपको फाइब्रॉइड पता चल जाएंगे। सब सीरोजल हो या इंट्राम्यूरल हो या सबम्यूकोजल फाइब्रॉइड हो, आपको इलाज सभी का करवाना पड़ेगा। आप इग्नोर नहीं कर सकते, फाइब्रॉइड को पाल पोस के बड़ा नहीं कर सकते। अगले एपिसोड में हम बताएंगे कि आखिर जब ये फाइब्रॉइड आपके पेट में पल ही रहे हैं तो आखिर इनका इलाज कैसे किया जाए। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you.